अफगानिस्तान के खिलाफ खेले गए अतिहासिक टेस्ट मैच में टिम इंडिया ने पारी और 226 रनों से इस टेस्ट मैच को जीत लिया और अपना नाम इतिहास के पन्नों में अमर कर लिया बता दें कि अफगानिस्तान अपना डेब्यू टेस्ट मैच के रही थी वो भी विश्व की नमबर एक टीम चिम इंडिया के खिलाफ ऐसे में चिम इंडिया ने काफी आसानी से इस जीत को दर्च किया वहला आपको बता दें कि इस पूरे टेस्ट मैच को खतम होने में सिर्फ दो दिन लगे लेकिन टेस्ट मैच के दूसरे दिने के ऐसा वाक्या देखने को मिला जब सभी को धूनी की याद आ गई दरसल ये बात हम सभी जानते हैं कि डिसीजन रिव्यू सिस्टम को धूनी से बहतर और कोई नहीं जानता ऐसे में दिनेश कार्तिक की टीम ने आट साल बाद वापसी हुई थी ऐसे में कार्तिक ने मैच के दौरान DRS लिया जिसे देखकर खिलाडी भी हैरान थे कप्तान अजिंक रहने ने जब कार्तिक से पूछा कि क्या हम DRS ले सकते हैं क्या तुम सही कह रहे हो कार्तिक ने कहा कि बिलकुल आप निश्चिंत रहिए आप DRS ले लीजिए और DRS लेने के बाद अपायर को अपना डिसीजन चेंज करना पड़ा जिसके बाद कार्तिक को देखकर सभी को धोनी की आद आ गई नेक्स्ट नाइन स्पोर्ट्स डेस के रिपोर्ट